आज के शो की शुरुआत eight women's tag team match से हुई, जिसमें एक साइड बैले, नयोमी, बियांका ब्लेयर और उनकी मेले में बिछड़ी दूसरी बहन जेड कारगिल थी और एक तरफ डैमेज कंट्रोल टिफनी स्ट्रैटन के बीच मैच दिखा। बियांका ब्लेयर और जेड काफ़ी डोमिनेट दिखाई दी इस मैच में। बैले में डैमेज कंट्रोल काफ़ी मार देती नजर आई, वो टैग नहीं देने दे रही थी। टिफनी स्ट्रैटन ने भी काफ़ी इंप्रेस करा, बढ़िया मैच दिखा इन वुमेन्स के बीच और इस मैच को बैले, नयोमी, बियांका और उनकी मेले में बिछड़ी दूसरी बहन जेड कारगिल ने जीत लिया। इसके बाद हमें Tyler Bate, Pete Dunne versus Author of Pain के बीच एक टैग टीम मैच दिखा। रिंग साइड स्कारलेट और कैरियन क्रॉस भी थे। इस मैच में टायलर ब्रेट और पीट डन ने काफ़ी इंप्रेस करा। उन्होंने पूरे मैच में ऑथर ऑफ पेन की हालत ख़राब करके रखी हुई थी। काफ़ी इंप्रेस करा इन दोनों सुपरस्टार ने। अब एंड में वही हुआ जो होता है, स्कारलेट ने रेफरी को अपनी साइड फंसाया, कैरियन क्रॉस ने टायलर ब्रेट पर अटैक करा, पीट डन ने कैरियन क्रॉस पर अटैक करा और जैसे ही वो वापस रिंग में गए ऑथर ऑफ पेन ने मूव देके यहाँ मैच जीत लिया। बैक स्टेज निक एल्डिस के पास पॉल Heyman जाते हैं। पॉल Heyman ने कहा कि सोचा उस बारे में जो मैंने तुमसे कहा था। निक मना कर देते हैं और कहते हैं पर क्यों मैं ऐसा करूं? तो पता चला कि पॉल Heyman ने बैकलैश में होने वाले Randy Orton, Kevin Owens versus Solo Sikoa Tama Tonga के बीच मैच को कैंसिल करने की डिमांड करी थी। पॉल Heyman ने बताया मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस सही सलामत रहें, इसलिए मैंने उसको कैंसिल करने को कहा है। निक ने इससे मना कर दिया और बाद में पॉल Heyman ने कहा कि ठीक है, कल की रात रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस के साथ कुछ भी होगा उससे मेरा कोई लेना देना नहीं होगा, जो भी उनके साथ होगा जिसकी वजह से होगा वो तुम होगे निक एल्डिस। निक एल्डिस कहते हैं ब्लड लाइन के और Roman रेंस के जितने भी कम्युनिकेशन हैं वो सब पॉल Heyman ही तो देखते हैं, तो चार्ज लो। पॉल Heyman कहते हैं देखो चार्ज लेने में और कंट्रोल करने में फ़र्क होता है। फ्लो फ्लो में पॉल Heyman कह जाते हैं कि रेसलमेनिया 40 के बाद से उनकी Roman रेंस से बात ही नहीं हुई। निक एल्डिस कहते हैं क्या कह रहे हो ये, तुमने रेसलमेनिया से Roman रेंस से बात नहीं करी तो फिर ड्राफ्ट से Roman रेंस का नाम वापस कैसे लिया? पॉल Heyman बताते हैं Roman रेंस ने खुद से अपना नाम ड्राफ्ट से वापस नहीं लिया, मैंने Roman रेंस का नाम ड्राफ्ट से वापस लिया था। Roman रेंस का इसमें कोई डिसीजन नहीं था। समझो निक, मैं नहीं चाहता कि Roman रेंस किसी केओस में फंसे जो कुछ ब्लड लाइन में चल रहा है उसकी वजह से। निक एल्डिस कहते हैं देखो पॉल, जिस तरह से तुमने Roman रेंस का नाम वापस लिया उसी तरह से जाओ और रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस का नाम भी वापस ले लो। जाओ आरकेओ शो में जो अब से कुछ देर में शुरू होने वाला है। अब हमें रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस आरकेओ शो में दिखाई दिए। केविन ओवंस ने फ्रेंच में कुछ बोला और शो को इंट्रोड्यूस करा। रैंडी ऑर्टन कहते हैं मुझे बात करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है क्योंकि यह सभी फैंस बहुत शानदार हैं। केविन ओवंस कहते हैं पहले आरकेओ शो पर मैं किसी को बुलाना नहीं चाहता था, मैं चाहता था कि हम फैंस के साथ मिलकर कुछ शानदार मोमेंट शेयर करें। पिछले काफ़ी टाइम से पॉल Heyman का कॉल आ रहा था मेरे पास, वो हमारे शो का पार्ट बनना चाहते हैं, तो मैंने उन्हें इन्वाइट कर ही लिया है। अब पॉल Heyman की एंट्री होती है। पॉल Heyman आके बोलते हैं मैं हॉल ऑफ फेमर और डब्ल्यू डब्ल्यू ई का अनडिस्प्यूटेड वाइज मैन हूँ, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
केविन ओवंस कहते हैं, रैंडी ऑर्टन पॉल Heyman के अंदर आते ही आप उन्हें आरकेओ दे सकते हैं। पॉल Heyman डर गए और फिर वो एप्रन पर ही खड़े होकर बात करते दिखाई दिए। पॉल Heyman कहते हैं, आज आरकेओ नहीं लगने वाले हैं। रैंडी ऑर्टन कहते हैं, मेरा मानना थोड़ा अलग है। पॉल Heyman कुछ बोलने लगे, लेकिन इसी बीच फैंस ने we want Roman Reigns के चैंट्स लगाने शुरू कर दिए। पॉल Heyman कहते हैं, मैं भी Roman रेंस को चाहता हूँ, मेरे मन में रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस तुम दोनों के लिए काफ़ी रिस्पेक्ट है। Roman रेंस चैंपियनशिप पर ध्यान देते थे, लेकिन सोलो सिकोआ और टामा टोंगा अलग हैं, वो काफ़ी खतरनाक हैं। रैंडी ऑर्टन कहते हैं, तुम हमें मत बताओ कि रिंग में कैसे काम करना है। पॉल Heyman, मेरे मन में सवाल है कि आखिर रियल ट्राइबल चीफ कौन है? पॉल Heyman कहते हैं, पूरी दुनिया को पता है कि सिर्फ एक ही ट्राइबल चीफ है। तभी पीछे से सोलो सिकोआ और टामा टोंगा आके रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस पर बुरी तरह से अटैक कर देते हैं। पहले तो रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस मार खाते हैं, लेकिन फिर वो फाइट बैक करते हैं, उनके बीच तगड़ा BRWOL हो जाता है। ऑफिशियल आके इनको अलग करते हैं, सिक्योरिटी वगैरह आके इनको अलग करते हैं। अब वही चीज़ सिक्योरिटी आके रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस को पकड़ रहे हैं, सोलो सिकोआ और टामा टोंगा को नहीं पकड़ रहे हैं। लेकिन रैंडी ऑर्टन भी भाई साहब भड़क जाते हैं, वो पकड़ के सिक्योरिटी में मार देते हैं। इसके बाद केविन ओवंस ने टामा टोंगा और सिक्योरिटी जो गार्ड्स थे उन पर शानदार डैब लगाई और यहीं से ब्लड लाइन का फैक्शन यानी कि सोलो सिकोआ और टामा टोंगा पीछे चले गए। इसके बाद हमें एलए नाइट वर्सेस गार्जा के बीच एक मैच दिखा, जिसे एलए नाइट ने जीत लिया। एलए नाइट मैच जीतने के बाद माइक हाथ में लेते हैं और बोलते हैं कि हर जगह मेरी बात हो रही है, ये मेरी रिंग है, हर किसी को इस तरह से बोलने के बजाय मैं खुद को रिंग बनाने वाला हूँ, मैं ऑफिशियली तौर पर किंग ऑफ the ring का पार्ट बनने वाला हूँ। यहाँ पे अपनी एंट्री अनाउंस कर देते हैं। इसके बाद सेंटोस एस्कोबार दिखाई दिए, वो कहते हैं कि तुम सिर्फ बात करते रहते हो, तुम सिर्फ अपना मुंह चलाते रहते हो और मैं ये टूर्नामेंट जीतने वाला हूँ। तो इनडायरेक्ट वे में उन्होंने भी अपनी एंट्री अनाउंस कर दी। एलए नाइट कहते हैं जब मैं बात करना बंद करता हूँ तो समझ आता है कि मैं कैसा हूँ, हर कोई मेरा नाम लेगा। इसके बाद हमें Street Profits versus Waller Theory के बीच टैग टीम टाइटल को लेकर मैच दिखा। बढ़िया मैच दिखा इनके बीच में, जैसे ग्रेसन वॉलर और ऑस्टिन थ्योरी ने जीता और टाइटल यहाँ रिटेन कर लिए। अब हमें एजे स्टाइल कॉडी रूट्स का सेगमेंट दिखा। मैं यहाँ कॉडी रूट्स की कहीं कुछ लाइन पॉइंट करूँगा, बस उससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, नहीं तो फिर विवाद हो जाएगा। कॉडी रूट्स आके बोलते हैं कि आप किस बारे में बात करना चाहते हैं। फैंस से कहते हैं, हर बार की तरह जैसा वो कहते हैं। एजे स्टाइल फैंस को टारगेट करते हुए कहते हैं कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता ये लोग किस बारे में बात करना चाहते हैं, तुम्हें अपना फोकस सही जगह रखना चाहिए, तुम्हारा फोकस फैंस पर ज़्यादा है। कॉडी रूट्स कहते हैं हम जॉर्जिया बॉयज़ हैं, मैं तुमको देखकर बड़ा हुआ हूँ। एक तो ये लाइन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एजे स्टाइल कहते हैं मैं ये सब सुनने नहीं चाहता हूँ, ये सभी फैंस सुपरस्टार का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। डस्टी रोड्स के कहने पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने तुम्हारा welcome करा, तुम्हारी चीज़ें काम नहीं कर पाई और तुम फिर चले गए, और इस तरह से तुम डिसीजन लेने का मौका नहीं मिला। मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई से सालों तक दूर रहा, मेरा welcome नहीं हुआ, मैंने सालों तक खुद पर मेहनत करी, काम करा और अपनी जगह बनाई। तुम्हारी तरह नहीं जहाँ लेजेंड ने आकर तुम्हारी स्टोरी ख़त्म करने में मदद करी। मैं यह सभी को याद दिलाऊंगा और मैं हमेशा कहूँगा कि मैं फिनोमिनल वन हूँ। अब कॉडी रूट्स कहते हैं तुम किसे बताने की कोशिश कर रहे हो, मैं तुमको फ्यूचर का हॉल ऑफ फेमर बता चुका हूँ। डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन बनने के लिए तुमने काफ़ी मेहनत की है, तुम मेरे चैलेंजर हो, तुम ज़रूर फिनोमिनल होगे। मैं तुमको अपने पहले अपोनेंट के रूप में देख रहा हूँ और ये टू स्वीट है।
ये लाइन, ठीक है। एजे स्टाइल ने बुलेट क्लब का साइन का इशारा बनाया, फिर कॉडी रूट्स भी बनाते हैं, लेकिन इसके बाद एजे स्टाइल खींच के थप्पड़ कॉडी रूट्स के देते हैं और यहीं सेगमेंट का एंड हो जाता है, एजे स्टाइल चले जाते हैं। अब अचानक से कैमरा मूव होता है और बैक स्टेज दिखाया जाता है कि भाई साहब BRAWL देखने को मिल रहा है किसके बीच, Randy Orton, Kevin Owens, Solo Sikoa, Tama Tonga के बीच। सिक्योरिटी वगैरह बीच बचाव कर रहे होते हैं। केविन ओवंस और टामा टोंगा बड़ी बुरी तरीके से लड़ रहे थे। रैंडी ऑर्टन भी सोलो सिकोआ से बढ़ रहे थे। सोलो सिकोआ अचानक चेयर से रैंडी ऑर्टन पर अटैक करते हैं, रैंडी ऑर्टन बचते हैं और रैंडी ऑर्टन उसी चेयर को लेके भाई साहब सोलो सिकोआ को कूट देते हैं और यहीं इसी BRAWL के साथ शो एंड हो जाता है। पॉल Heyman ने बताया कि बैकलैश में कुछ बड़ा होने वाला है जो कि रैंडी ऑर्टन और केविन ओवंस के लिए अच्छा नहीं होने वाला है। वहीं पॉल Heyman ने यह भी बताया कि रोमन रेंस और वो रेसलमेनिया 40 के बाद से कॉन्टैक्ट में ही नहीं है। वहीं कॉडी रूट्स फिर एक बार एजे स्टाइल की बड़ाई बस बड़ाई बस बड़ाई करते हुए दिखाई दिए। अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। अब बैकलैश दिखेगा, देखते हैं उसमें क्या होता है क्या नहीं होता है। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है और आपको पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.